यूट्यूब चैनल अद्भुत कहानी स्टार पर उपस्थित समस्त श्रोताओं का, भक्तों का और सब्सक्राइबर बंधुओं का एक बार फिर से स्वागत और हार्दिक अभिनंदन है। श्रोताओं, वीडियो पर चलने से पहले मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूँगा कि जिन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और सब्सक्राइब बटन के पास में ही छोटा सा एक बेल आइकन होता है, उसे भी प्रेस कर लें, क्योंकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाएगा। और मैं आपको इसी तरीके के भक्ति में और रहस्यपूर्ण वीडियो लाता रहूंगा। तो श्रोताओं, आज का जो वीडियो है, आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि शिखंडी किस तरीके से पुरुष बना था। इससे पहले दो वीडियो बनाए थे, उन दोनों वीडियो के लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और आई बटन में भी दे दूंगा। उन वीडियोस में मैंने बताया था कि किस तरीके से शिखंडी का जन्म हुआ और शिखंडी एक पुत्री के रूप में पैदा होकर के जवान होने के बाद राजा हिरण्यवर्मा की पुत्री से उसने कैसे विवाह किया था। और जब राजा हिरण्यवर्मा उस पर चढ़ाई करते हैं तो शिखंडी और राजा द्रुपद दोनों घबरा जाते हैं और उससे घबरा करके शिखंडी वन की ओर प्रस्थान कर जाता है। तो श्रोताओं, उस वन में उसकी भेंट एक यक्ष से होती है, जो इस प्रसंग में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से शिखंडी पुरुष बना था। तो आइए श्रोताओं, अधिक समय खर्च न करते हुए अपना वीडियो प्रारंभ करते हैं। श्रोताओं, इधर राजा हिरण्यवर्मा युद्ध की तैयारी कर रहा है, शिखंडी वन को चला जाता है और राजा द्रुपद अपने मंत्रियों से विचार विमर्श कर, कर रहे हैं कि किस तरीके से इस नगर की रक्षा की जाए, क्योंकि राजा हिरण्यवर्मा महाशक्तिशाली थे, विशाल सेना से सुसज्जित, जिसकी सेना का कोई वर्णन नहीं कर सकता था। उधर दोनों में युद्ध की तैयारी चल रही थी और इधर शिखंडिनी उस वन को चली जाती है जहां वह वन यक्षों से संरक्षित था। उस वन में यक्षों के डर से कोई भी प्रवेश नहीं कर सकता था, परंतु उस वन में शिखंडी चला गया और उसी वन में एक स्थूणाकर्ण नामक यक्ष रहता था। वह वन उसके द्वारा संरक्षित था, वह उस वन का अधिपति था। श्रोताओं, जब शिखंडनी उस वन में गई तो उसने कठोर आराधना आरंभ कर दी और कठोर तपस्या करते करते उसका शरीर कृशकाय हो गया, दुबला पतला हो गया। और एक दिन जब स्थूणाकर्ण घूमते हुए उस वन में आया तो उसे वह सुंदरी दिखाई दी और स्थूणाकर्ण उसे देख करके कहने लगी कि हे सुंदरी, तुम कौन हो और इस वन में इस तरीके से क्यों विचरण कर रही हो? तुम्हारे विचरण का प्रयोजन क्या है? मेरे द्वारा रक्षित इस वन में कोई भी प्रवेश नहीं कर सकता, लेकिन तुम्हें तनिक भी भय नहीं है और तुम मेरे यहाँ प्रवेश भी कर आई, तुम कौन हो? तो इस पर शिखंडी कहने लगा कि हे देव, मैं एक बहुत दुखी स्त्री हूं और मेरे कारण मेरे संपूर्ण राज्य का विनाश होने वाला है। ये बात सुनकर के स्थूलाकर्ण कहने लगे कि कहो सुंदरी, ऐसा क्या कारण है जिसकी वजह से तुम्हारे राज्य का विनाश हो जाएगा? तो उन्होंने संपूर्ण कथा स्थूलकर्ण को कह सुनाई कि हे देव, मेरे पिता के कोई पुत्र नहीं था और उन्होंने मुझे ही पुत्र समझ लिया, और जब उन्होंने मेरा विवाह किया, मैं बड़ी हो गई, तो उन्होंने मेरा विवाह भी राजा हिरण्यवर्मा की पुत्री के साथ कर दिया। और जब राजा हिरण्यवर्मा की पुत्री को यह पता चला कि मैं पुरुष नहीं एक स्त्री हूं, तो उन्होंने वह घटना अपने पिता हिरण्यवर्मा को बता दी। और हिरण्यवर्मा ने क्रोध करके मेरे पिताजी के यहाँ एक दूत भेजा है कि मैं सैन्य सहित तुम पर आक्रमण कर रहा हूं और तुम्हारा समूल विनाश कर दूंगा। तो जब मैंने ये सुना तो मैं उसी समय घर को छोड़ करके इस जंगल में चली आई। तो इस पर स्थूलकर्ण कहने लगे कि देखिए पुत्री, मैं तुम पर प्रसन्न हूं और तुम मुझसे वर मांगो, मैं जो तुम चाहोगी वो तुम्हें दे सकता हूं। श्रोताओं, ये बात सुनकर के शिखंडी कहने लगा कि देखिए देव, मैं कुछ समय के लिए तुम्हारे पुरुषत्व को लेना चाहती हूं, मुझे तुम पुरुष बना दीजिए। तो ये बात सुनकर के स्थूलकर्ण कहने लगे कि तुमने मांगा बहुत ज़्यादा है, परंतु फिर भी मैं तुम्हें निर्धारित समय के लिए पुरुष, पुरुषत्व देता हूं और तुम्हें जब तुम्हारे राज्य की रक्षा हो जाए, राजा हिरण्यवर्मा वापस लौट जाएं, तो तुम्हें वापस आकर के मेरा पुरुषत्व मुझे लौटाना होगा। श्रोताओं, शिखंडी इस बात का वचन दे देता है कि हे देव, जिस समय मैं घर जाऊंगा और ये सिद्ध कर दूं कि मैं पुरुष हूं और राजा हिरण्यवर्मा वापस लौट जाएं, तो उसी समय मैं यहां आकर के तुम्हें तुम्हारा पुरुषत्व वापस लौटा दूंगा। श्रोताओं, ये सुनकर के स्थूलाकर्ण ने अपना पुरुषत्व शिखंडी को प्रदान कर दिया और शिखंडी पुरुष बन गया और स्थूलाकर्ण स्त्री बनकर के उस राज्य महल में, जो उस वह वन था, उस वन में उसका महल था, उस महल में निवास करने लगा, आराम से रह रहा था। इधर शिखंडी वापस पांचाल देश आता है और पांचाल देश में आकर के संपूर्ण घटना अपने पिता द्रुपद को सुनाता है। तो राजा द्रुपद शंकर भगवान के वरदान को याद करके प्रसन्न हो जाते हैं और राजा स्थूलकर्ण को सूचना भिजवाते हैं, एक दूत भिजवाते हैं कि मेरा पुत्र पुत्र है, पुत्री नहीं, तुम्हें किसी ने वैसे ही बहका दिया है और आप यदि नहीं मानते तो इसकी जांच कर ली जाए, परीक्षा की जाए। तो श्रोताओं, जब राजा हिरण्यवर्मा ने यह सुना तो उन्होंने शिखंडी की परीक्षा की और जब पता चल गया कि शिखंडी पुरुष है तो हिरण्यवर्मा भी प्रसन्न हो गया और सेना सहित वापिस अपने देश दर्शान को लौट गया। श्रोताओं, जब हिरण्यवर्मा वापिस दर्शान को लौट जाता है तो उसी बीच में एक घटना और घटित हो जाती है कि कुबेर यक्षराज उस वन में स्थूलाकर्ण से मिलने के लिए आते हैं और कहते हैं कि बहुत समय से स्थूलाकर्ण मेरे यहाँ उपस्थित नहीं हुए, मैं उन्हें इसके लिए दंडित करूंगा। तो ये बात सुनकर के स्थूलाकर्ण के कुछ सेवक थे, उन्होंने यक्षराज कुबेर से कहा कि भगवान, वो स्त्री रूप प्राप्त करके इस महल में रह रहे हैं। तो ये बात सुनकर के भी यक्षराज कुबेर को बड़ा क्रोध आया और वो राजा कुबेर स्थूलाकर्ण के पास पहुंच गए और स्थूलाकर्ण से पूछने लगे कि तुम्हारे स्त्री बनने का कारण क्या है। तो इस पर स्थूलाकर्ण ने संपूर्ण घटना कह सुनाई कि इस तरीके से मैंने पांचाल नरेश द्रुपद के पुत्री शिखंडनी को अपना पुरुषत्व दे दिया है और वो मुझे उस पुरुषत्व को वापस भी लौटा देंगे। तो इस पर क्रोधित होकर के यक्षराज कुबेर उसे श्राप दे देते हैं कि तू जा, अब नारी ही बना रहेगा और शिखंडी जब तक जीवित रहेगा पुरुष ही रहेगा। श्रोताओं, ये बात सुनकर के यक्ष स्थूलाकर्ण ने बड़ी विनती की कि हे प्रभु, मुझसे गलती हो गई, मेरी भूल को क्षमा कर दीजिए। परंतु यक्षराज कुबेर ने कहा कि देखिए यक्ष, मैं तुम पर प्रसन्न हूं, तुम ज़्यादा अनुनय विनय कर रहे हो तो मैं तुम्हारे श्राप को मुक्त तो नहीं कर सकता, लेकिन श्राप की अवधि अवश्य कम कर सकता हूं। तो स्थूलाकर्ण से यक्षराज कुबेर कहने लगे कि तुम्हारा श्राप तब तक रहेगा जब तक इस पृथ्वी पर शिखंडी जीवित रहेगा, तब तक तुम नारी बनकर ही रहोगे और शिखंडी की मृत्यु के पश्चात तुम्हारा पुरुषत्व तुम्हें वापस मिल जाएगा। तो श्रोताओं, ये श्राप देकर के कुबेर वापस अलकापुरी लौट जाते हैं।
इधर शिखंडी अपने निर्धारित समय पर स्थूलाकर्ण के पास पहुंचता है और स्थूलाकर्ण से कहता है और स्थूलाकर्ण से कहने लगे कि हे देव, आप अपना पुरुषत्व वापस ले लीजिए। तो ये बात सुनकर के स्थूलाकर्ण कहने लगे कि हे शिखंडी, अब तुम जीवित रहोगे तब तक पुरुष रहोगे, क्योंकि मुझे यक्षराज कुबेर ने शाप दे दिया है और आप अब जाइए, आराम से इस लोक पर समस्त सुखों को भोगिए और जब तक जीवित रहें तब तक पुरुष बनकर जीवित रहिए। धर्मपूर्वक यश कमाओ और जाओ, आराम से अपने राजधानी लौट जाओ। श्रोताओं, यक्ष की बात सुनकर के शिखंडी बड़े हर्षित होते हैं और वापस अपनी राजधानी आ जाते हैं और बड़े आराम से पुरुष बनकर के उस जो राजा हिरण्यवर्मा की पुत्री थी उसको भी अपने यहाँ ले आते हैं और पुरुष बनकर के रहते हैं। तो श्रोताओं, ये थी शिखंडी के जन्म की कथा कि कैसे शिखंडी का जन्म हुआ, कैसे उसका विवाह एक नारी के साथ हुआ और फिर वापस पुरुष बने। तो ये कथा Mahabharat में वर्णित है और उम्मीद करता हूं कि आप सभी को ये कथा अवश्य ही पसंद आई होगी। अब इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।